Reality की दुनिया में एक ऐसा मंच है जहां जोड़ियों का रंग दिखता है और ऐसा ही कुछ देखने को मिला था इस बार नच बलिए के मंच पर, जहां एक जोड़ी यानी aly goni और नताशा का दिखा अलग ही रंग। अली और नताशा शो के पहले रिलेशन में थे, उसके बाद उनका ब्रेकअप हो गया और कुछ टाइम बाद ही नच के लिए दोनों को अप्रोच किया गया और दोनों की केमिस्ट्री देखने लायक थी। फैंस और व्यूवर्स को लगा दोनों फिर एक हो जाएंगे, बट न्यू ईयर यानी दो हज़ार बीस के एक पोस्ट ने सबके होश उड़ा दिए और इतना वायरल हुआ कि सब जगह ट्रेंड करने लगा, और वो था popular Indian cricketer Hardik Pandya और नताशा की एंगेजमेंट का पोस्ट। और इस बीच सबसे पहले इस पोस्ट को लाइक और कमेंट करने वाले थे aly goni. अली ने इन दोनों के इस नए रिश्ते को किया अप्रिशिएट कमेंट करके नताशा के पोस्ट पर। और अब बात पॉपुलर एक्ट्रेस मोनालिसा के हॉट बिकिनी अवतार की। जी हाँ, मोनालिसा ने न्यू ईयर की शुरुआत में ही अपने सोशल मीडिया हैंडल पर शेयर की अपनी हॉट बिकिनी पिक्स, जो सोशल मीडिया पर हो रही हैं वायरल। आप भी देखिए मोनालिसा का ये सिजलिंग बिकिनी अवतार। एक तरफ जहां मोनालिसा ने सोशल मीडिया पर लगाई आग अपने हॉट बिकिनी अवतार से, वहीं टीवी स्टार shaheer sheikh ने भी सोशल मीडिया पर अपने फैंस को किया न्यू ईयर विश, वो भी पूल साइड में अपनी शर्टलेस पिक्चर्स को शेयर करते हुए। shaheer sheikh ने पूल में अपनी शर्टलेस पिक्स को शेयर करते हुए लिखा, Another year, do the same mistakes in a different way. Hashtag Happy New Year. New Year यानी दो हज़ार बीस की शुरुआत टीवी स्टार neha pendse के लिए खुशियों के साथ हो रही है। जी हाँ, actress Neha Pendse is all set to tie the knot with her beau Shardul Singh Bayas after dating him for a couple of months. Well, Neha ने अपने सोशल हैंडल पर शेयर की अपनी और शार्दुल की पिक और लिखा ये message, Because it's the last single girl kiss. Carrie Bradshaw. Watch E-Town News Monday to Friday at nine thirty p m only on Zoom.